हलो मैं डियर स्टुडेंट वेलकम बैक तु माई यूटूब चैनल सुभास एश्टडी संटर जितने भी मेरे प्यारे बच्चे का अच्छा दस्क विद्यारती हैं और साथ मार्च को सामाजिक विज्ञान का पेपर देने वाले हैं साथ मार्च दो हजार चौबिस को मेरे प्यारे बच्चों आपका सामाजिक विज्ञान का पेपर है तो आप लोग इस वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं लेकर के आचुका हूँ सामाजिक विज्ञान के सबसे महत पूर यम सीक्यू अर्थात विकल्पी प्रशनों को इन प्रशनों को आप यदे तयार कर लेते हूँ तो 100% की गारंटी है मेरे प्यारे बच्चों यहां से आपकी बोड़ परिच्छा 7 मार्च को पेपर में प्रशन जरूर आएंगे मेरे प्यारे बच्चों यहां पर आप लोग ध्यान दीजेगा पहला प्रशन है निमनलिखित में से कौन सा खनिज का आधार भूत है और आप से रिक्वेश्ट है कि आप लोग इन सभी प्रशनों को अपनी नोट्स पर लिख लेना मैं महतपूर प्रशनों की सिरीज करा रहा हूँ आप उन प्रशनों को नोट करते जाओ 100% की गारंटी है कि यहां से प्रशन जरूर पूछे जाएंगे बोड परिच्चा में और आप से एक और रिक्वेश्ट है कि आप बहु विकल्पी प्रशनों यानि MCQ प्रशनों की व आपने OEMR सीट में एकदम सही तरीके से और सही उत्तर भर दिया तो आपके ये पूरे 20 नंबर पक्के हो जाएंगे मैत में क्या रहेगा मेरे प्यारे बच्चो मैत में तो आपको साल्व करके ही उत्तर फिल करना होगा लेकिन अन्य जो विसे हैं जैसे की हिंदी हो गई और सामाजिक विज्ञान, गरह विज्ञान, चितरकला और साथी साथ मेरे प्यारे बच्चो विज्ञान इन विसेयों में आप लोग जो है इन प्रशनों को यदि तयार किये होंगे प्रते विसे से समंधित तो आपके 20 में से 20 नंबर पूरे पूरे मिल सकते हैं और आप यदि प्रयास करोगे, मेहनत करोगे तो जरूर मिलेंगे लेकिन मेरे प्यारे बच्चो जो वर्डनात्मक प्रशनाते हैं जो की 50 अंको के होते हैं यदि आपकी राइटिंग बहुत अच्छी है तब ही आपको 50 में से 50 फिर भी नहीं मिलेंगे एक आध नंबर काट ले जाते हैं तो इसलिए आप लोग जो है 20 बहुविकल्पी प्रशनों की ओर ज्यादा ध्यान दीजी और जो बड़े प्रशन हैं उनको भी आप ध्यान दें ये नहीं कहता मैं कि आप सिर्फ 20 प्रशनों से ही पास हो जाओगे ऐसा नहीं होगा आप 20 प्रशनों की ओर ज्यादा ध्यान और जो वड़नात्मक प्रश्णाएंगे 50 अंग के इनकी ओर तो ध्यान आपका जाना ही चाहिए मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिगा अगला प्रश्ण यहाँ पर है हेमेटाइट का सम्मंद किस खनिज से है पहला है विकल्प यहाँ पर तामा दूसरा विकल्प है बाकसाइट तीसरा विकल्प है सोना और चौथा विकल्प है यहाँ पर लोग अयसक तो हेमेटाइट का सम्मंद किस से है इस प्रश्ण का उत्तर होगा मेरे प्यारे बच्चों लौह अयसकशी, हेमेटाइट का समंद्ध है लौह अयसकशी, अगला प्रश्ण है मेरे प्यारे बचोर वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्ण है, आप लोग इन प्रश्णों को जब लिख लोगे, तो आपको ये प्रश्ण कंठस्त हो जाएंगे, याद हो जाएंगे, यहाँ प के लिए और चोत्हा विकल्प है मेरे प्यारे बच्चों बाक साइट के लिए. तो कोर्बा जो है यह कियों प्रसिद है? किस लिए प्रसिद है? कोर्बा इस प्रश्ण को याद करने की ट्रिक मैं आपको बताता हूँ. का से कोर्बा और का से कोईला का से कोर्बा का से कोईला आप लोग ध्यान देंगी का से हो जाएगा क्या कोर्बा और का से क्या हो जाएगा कोईला ये थोड़ी से ट्रिक है आप समझें तो अच्छी बात है यहाँ पर का से कोर्बा और का से कोईला यानि कोईला के लिए क्या प्रिशिद है कोर्बा यानि कोर्बा प्रिशिद है किसके लिए कोईला के लिए यहां पर पहला विकल्प सही होगा अगला प्रश्न है जारखंड में कोड रमा जारखंड में कोड रमा यानि जारखंड का जो कोड रमा है यह किसका अग्रडी उतपादक है पहला है विकल्प अब्रक का दूसरा विकल्प है लोह आयस्क का तीसरा विकल्प है मेरे प्यारे बच्चो ताबा का चौथा यह किसका अग्रडी उत्पादक है इसका उत्तर होगा मेरे प्यारे बच्चो अबरक्का प्रशनगला है मेरे प्यारे बच्चो किस खनिज को काला सोना कहा जाता है दिएगे विकल्पों में से किसी काला सोना कहा जाता है पहला है विकल्प यहाँ पर हीरा दूसरा विकल्प ह तीसरा विकल्प है कोईला और चौथा है विकल्प प्लेटिनम तो यहां पर उत्तर क्या होगा किस खनिज को काला सोना कहा जाता है इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा कोईला जो है इसे क्या कहा जाता है काला सोना भी कहा जाता है कोईले को क्या कहते हैं काला सोना भी कहते है अगला प्रिश्ण है मेरे प्यारे वच्चों यहाँ पर किस खनिज को वर्तमान सताबदी का इंधन माना जाता है। इस प्रिश्ण का उत्तर क्या होगा मेरे प्यारे वच्चों यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजेगा। इस प्रिश्ण का उत्तर समझने से पहले मैं आपको एक चीज कनफर्म कर देना चाहता हूँ। और आप लोग ध्यान दीजेगा। उर्जा के परमपरागत स्रोत और उर्जा के गैर परमपरागत स्रोत से क्या तात पर रिख्या है। तो परमपरागत स्रोत वैं स्रोत होते हैं जिनका एक बार प्रियोग करने के बाद वैं हमें पुनह प्राप्त नहीं होते। आप लोग ध्यान देंगे पुनह प्राप्त नहीं होते उर्जा के परमपरागत स्रोत कहलाते हैं। प्रेउग कर लेते हैं याए एक बार इनका प्रियोग होने के बाद ये दुबारा उस स्थिती में नहीं रहते कि इनका पुनह प्रियोग किया जा सकता है। और उर्जा के गैर परमपरागत सरोत वे सरोत हैं जिनका एक बार प्रियोग करने के बाद उन्हें नवी करणी रूप से भी प्रियोग किया जा सकता है। के रूप में प्रियोग कर सकते हैं लेकिन कोईला जो है यदि कोईला एक बार जल गया आप लोग ध्यान दीजिएगा कोईला एक बार जला देने पर क्या होगा वह राख हो जाएगा। के उरजा है इनका नवी करण करके हम पुनाह इन से उप्योग में इनका उप्योग पुनाह किया जा सकता है। तो उमीद है मेरे प्यारे बच्चों आपको इस प्रश्ण का तातपर समझ में आ गया होगा। तो इस प्रश्ण से समंदित कैसा भी प्रश्ण आएगा आपकी बोर्ड परिच्छा में आपसे गलत नहीं होगा सही हो जाएगा। अगला वेरी इंपोर्टन प्रश्ण है मेरे प्यारे बच्चों यहां पर आप लोग ध्यान दीजिएगा चाय की खेती के लिए कौन से मिट्टी उपयुक्त होती है। मेरे प्यारे बच्चों एक प्रश्ण में आपको और बताऊंगा इसी समंधित कपास की खेती के लिए कौन से मिट्टी उपयुक्त होती है। अगला प्रश्ण में पूछ लिया जाता किस निमनलिखित में से किस राज में सो पानी खेती की जाती है। तो चाहे सीड़ी दार लिखा हो या सो पानी लिखा हो। इसके बाद मेरे प्यारे बच्चों आप लोग ध्यान देंगे। इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों जरिया कोईला के लिए प्रसिद्ध है। और्भा भी कोईला के लिए प्रसिद्ध है। जरिया मेरे प्रसिद्ध है कोईला उत्तर पादन के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रशन ये भी आप लोग ध्यान देंगे, 2024 बोर्ड परिच्छा के लिए very important है, आप लोग इन प्रशनों को जरूर नोट कर लेना, मैं आप से पहले ही बता चुका हूँ, क्योंकि सभी महात्वपूर प्रशनों को ही इस वीडियो में सामिल किया है, आप लोग देखो सोधक कार खाने के लिए, दूसरा विकल्प दिया गया है फिल्म सिटी के लिए, तीसरा विकल्प है गेटवे आप इंडिया के लिए, चोथा विकल्प है यहाँ पर इन में से कोई नहीं, तो मुंबई हाई किसके लिए प्रशिद है, तेल सोधक कार खाने के लिए प्रशि प्रिश्ण वैसा ही है कि मुंबाई हाई प्रसिद्ध है किसके लिए पहला है विकल्प तामा के लिए दूसरा विकल्प है पैट्रोलियम के लिए तीसरा विकल्प है सौर उर्जा के लिए चौथा है विकल्प कोईला के लिए तो मुंबाई हाई किसले प्रसिद्ध है पैट उर्जा का परमपरागत सुरोत है तो यहां पर मैंने आपको इसपष्ट करा दिया है उर्जा के परमपरागत सुरोत क्या होते हैं उर्जा के गैर परमपरागत सुरोत क्या होते हैं आप से उत्तर गलत नहीं होना चाहिए पहला विकल्प सौर उर्जा दूसरा विकल्प कोई अगला प्रिशन है मेरे प्यारे बुच्चो भारत में निम्नमेसे सरवाधिक चाय उत्पादक राज कौन सा है? मेरे प्यारे बुच्चो यहाँ पर विकल्प पहला है आप लोग ध्यान देंगे असम, दूसरा विकल्प है केरल, तीसरा विकल्प है तमिलनाडू और चौथा विकल्प है पस्चिम बंगाल, भारत में सरवाधिक चाय का उत्पादन करने वाला राज कौन सा है? इसका उत्त अगला प्रशन वेरे इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चो आप लोगों से मैंने कहा भी है कि आप लोग इन प्रशनों को अपनी नोट्स पर जरूर लिखते जाईएगा, प्रशन है भारत में मानसून के आगमन के साथ बोई जाने वाली फसल कौन सी है? पहला है वि विकल्प है जायद की फसल, तीसरा विकल्प है यहाँ पर रवी की फसल और चोथा है जूम खेती, तो यहाँ पर उत्तर क्या होगा भारत में जब मानसून का आगमन होता है और इस आगमन के साथ यानि मानसून के आगमन के साथ बोई जाने वाली फसल कौन सी है? उत्तर हो पहला विकल्प है दिहार, दूसरा विकल्प है उत्तर प्रदेश, तीसरा विकल्प है मध्य प्रदेश, और चौथा विकल्प है राजस्थान में. तो दिये गए विकल्पों में से किस राज में दलहन का उत्पादन नहीं होता उत्तर हो जाएगा दिहार राज में अगला प्रश्ण मैंने आपको इसका उत्तर बता ही दिया था फिर भी प्रश्ण आप लोग ध्यान देंगे कपास की खेती के लिए सबसे उचित भूमी या मिट्टी या म्रदा कौन सी है पहला विकल्प है काली मिट्टी दूसरा विकल्प है लाल मिट्टी तीसरा विकल्प है जलोड मिट्टी चौथा विकल्प है लैटे राइट मिट्टी या लैटे राइट मिट्टी तो यहां पर मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी कि का से होता है कपास और का से होती है काली म कासे कपास कासे काली मिट्टी यानि कपास की खेती के लिए सबसे उचित भूमी कौनसी है काली मिट्टी है। पहला विकल्प है उत्तर प्रदेश में। दिखुमक्रसी कहा जाता है, पाई जाती है, अगला प्रिश्णे यहाँ पर आप लोग ध्यान देंगे, निम्न में कौन सी रोपड़ फसल है, दिये गए विकल्पों में से कौन सी फसल है, जो की रोपड़ फसल के अंतरगत आती है, पहला विकल्प है यहाँ पर गेहूं, द प्रिशन का उत्तर क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों गन्ना एक रोपड फसल है गन्ना कैसी फसल है रोपड फसल के अंतरगत आता है आप लोग इन सभी प्रिशनों को अपनी नोट्स पर लेख लेना मैं लेकर कर आओंगा आप सभी के लिए अगले महत पूर टॉपिक से र बसते रहें, जय हिंद।